अमारे देश में रोड्स पर हजारों एक्सिडेंट्स होते हैं जिस वज़े से इंडिया की रोड्स पर कारों को अंसेफ माना जाता रहा है इसके अलावा इंडिया की कारों में सेफ्टी को हमेशा से इग्नोर किया जाता रहा है लेकिन जब से ग्लोबल एंसीफी ने इंडिय campaign को start किया था और ये campaign इंडियन government और इंडियन car market के car makers की आँख खोलने वाला प्रूव गई इस campaign की वजए से government ने cars की safety की और ज़्यादा जोर दिया और देश में बिगने वाली कारों के लिए ज़्यादा strict crash और safety rules को अपनाया तो इस video में हम global ncp crash test में इंडिया की टॉप 10 सेवेस्ट कार्स को कवर करेंगे सो गाइज आई रिक्ष्ट वीडियो कंटिन्यू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले विले इस लिश्ट में नमबर 10 पर कर आजाती है मारूति सुजुकी एर्टिगा एर्टिगा मारूति की एक 7-seater MPV कार है इंडिया में सबसे ज्यदा भिकने वाली 7-seater कारों की लिस्ट में एर्टिगा टोप पर आजाती है एर्टिगा इसकी reliability और easily available parts के लिए जानी जाती है एर्टिगा को global NCAP crash test में adults और child दो प्रकार की सेफटी में 3 स्टार की रेटिंग मिली हुई है टेस्ट में यूज की गई कार एर्टिगा का 2019 मोडल है जो दो एरवेक्स के साथ आती है एर्टिगा को एडेल्ट ओक्यूपेंट में 17 में से 9.25 नमर्स दिये है जबकि चाइल्ड ओक्यूपेंट में यानि बच्चों की सेफटी के लिए 49 में से 25.16 नमर्स दिये है एर्टिगा में 1.5 लिटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है जो 103 HP की मैक्जिमम पावर जिनरेट करता है वहीं गाड़ी की XORUM प्राइज 7.59 लेक्स से सुरू होकर टोप अप दे लाइन वेरियंट की कीमत 10.13 लाग रुपे है आगे लिष्ट में 9 रिंग पर आजाती है फोर्ड एस्पायर एस्पायर फोर्ड की सब 4 मिटर कॉम्पेक्ट सेडान है फोर्ड एस्पायर अपने पावरफुल इंजन और स्ट्रोंग बोडी स्ट्रक्टर के लिए जानी जाती है एस्पायर को ग्लोबल एस्पी क्रेश टेस्ट में अडल्ट सेफटी के लिए 3 स्टार जबकि चाइल्ट सेफटी के लिए 2 स्टार की डेटिंग मिली हुई है एस्पायर को अडल्ट ओक्युपेंट में 17 में से 10.49 नमर्स दिये हैं जबकि Child Occupant में यानि बचों की सेफटी के लिए 49 में 14.22 नंबर्स दिये हैं Aspire में 1.5 लिटर का डीजल और 1.2 लिटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है वहीं गाड़ी की XORUM प्राइज 5.99 लाग रुपी से सुरू होकर Top of the Line वेजिंट की कीमत 8.34 लाग रुप है आगे लिष्ट में 8th रेंग पर आजाती है मारूती सुजुकी विटारा ब्रेजा विटारा ब्रेजा एक सब 4 मिल्टर कॉम्पेक्ट SUV है विटारा ब्रेजा अपने सेग्मेंट की वन ओफ दो बेस्ट रेलिंग कार भी है कमपनी नहीं से हाली में अपडेट दिया था जिसमें कोस्मेटिक बदलाओ के साथ BS6 कमप्लाइंट इंजन भी एड़ किये गई विटारा ब्रेजा को ग्लोबल NCAP क्रेश टेस्ट में एडल्ट सेफटी में 4 स्टार जबकि चाइल्ड सेफटी में 2 स्टार की रेटिंग मिली हुई है NCAP ने ब्रेजा को बच्चों से ज़्यादा एडल्ट के लिए सेफ माना है NCAP ने विटारा ब्रेजा को एडल्ट ओक्यूपेंट में 17 में से 12.51 नमर्स दिये हैं जबकि चाइल्ड ओक्यूपेंट यानि बच्चों की सेफटी के लिए 49 में से 17.93 नमर्स दिये हैं विटार ब्रेजा में 1.5 लिटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है जो 103 HP की मैक्सिमम पावर जिनरेट करता है वहीं गाड़ी की एक्सोरूम प्राइज 7.34 लेक्स से शुरू होकर टोप अप दे लाइन वेरियंट की कीमत 11.40 लाख रुपए है आगे लिष्ट में 7 रेंग पर आजाती है टाटा टियागो और टाटा टिगोर टियागो टाटा की एंट्री लेवल हैचबे कार है और टिगोर इसी पर डेवलेप की गई इसका सेडान वर्जन है दोने ही कारों को टाटा ने जनवरी में ही अपडेट दिया था टियागो और टिगोर को ग्लोबल सेफटी टेस्ट में एडल्ट सेफटी में 4 स्टार जबकि चाइड्ट सेफटी में 3 स्टार की डिटिंग मिली हुई है टेस्ट में एडल्ट की हैड और नेक की प्रोटेक्शन अच्छी थी दोनों ही कारों के लिए NCP ने टियागो और टिगोर को adult occupant में 17 में से 12.52 नमबर्स दिये हैं जबकि child occupant में यानि बचों की safety के लिए 49 में से 34.15 नमबर्स दिये हैं Tata की इन दोनों कारों में 1.2 लिटर का petrol engine मिल जाता है जो 84 HP की maximum power generate करता है वहीं Tata Tiago की XORUM price 4.6 लाग रुपेज से शुरू होकर top of the line variant की कीमत 6.6 लाग रुपेज है वहीं Tata Tiago की XORUM price 5.75 लाग से शुरू होकर 7.49 लाग रुपेज है आगे लिश्ट में 16 रेंग पराज आती है Volkswagen Polo Polo एक सब 4 मिटर premium hatchback है Volkswagen Polo अपने segment की one of the best, premium और strongest cars में से एक है Polo को Global NCP crash test में adult safety में 4 star जबकि child safety में 3 star की rating मिली हुई है Volkswagen Polo इंडिया की first car थी जिसने इस campaign में participate किया था NCP ने Polo को adult occupant में 17 में से 12.54 नमबर दिये हैं जबकि child occupant में 49 में से 29.91 नमबर दिये हैं Volkswagen Polo में 1 लिटर का turbo petrol engine मिल जाता है जो 108 HP की maximum power generate करता है वहीं गाड़ी की XORum price 5.82 लैक से शुरूओकर Top of the line variant की कीमत 9.59 लाग रुपए है आगे list में 5th rank पर आजाती है महिंद्रा मेराजो मेराजो कमपनी की premium MPV vehicle है गाड़ी 7 sitter और 8 sitter के option के साथ आती है मेराजो अपने segment की सबसे जदा value for money car भी है और कई मामलों में तो मेराजो अपने से 2 times expensive innova पर भी बारी पड़ती है मेराजो को Global NCAP crash test में adult safety के लिए 4 star जबकि child safety के लिए 2 star की rating में डिवी है मेराजो में safety की बात करें तो इसमें dual front airbags, ABS with EBD, brake assist और ISOFIC child seat जैसे features दिये गए है NCAP ने मेराजो को adult occupant में 17 में से 12.85 नमर्स दिये है जबकि child occupant में 49 में से 22.22 नमर्स दिये है महिंदरा मेराजो में 1.5 लिटर का डीजल इंजन मिल जाता है जो maximum 121 HP की power generate करता है वहीं गाड़ी की XO room price 9.99 लैक से शुरू होकर top of the line variant की कीमत 14.76 लाग रुपए है आगे लिष्ट में 4th rank पराज आती है Honda Amaze जापानी कार मेकर कमपनी होंडा की entry level sedan कार Amaze best diesel sedan कारों में से एक है कमपनी ने जनवरी में इस कार को BS6 diesel और petrol engine के साथ अपडेट किया था Amaze को global NCFP crash test में adult safety के लिए 4 star जबकि child safety के लिए 1 star की rating मिली हुई है safety features की बात की जाए तो Honda Amaze में advanced body structure, driver और passengers के लिए SRS airbags, load limiter के साथ seat pre-tensioners, EBD, rear parking sensor और guidelines के साथ rear camera जैसे features दिये गए है NCFP ने Amaze को adult occupant में 17 में से 14.08 नमबर दिये है जबकि child occupant यानि बच्चों की safety के लिए 49 में से 8.16 नमबर दिये है Honda Amaze में 1.5 लिटर का diesel engine जो 98 BHP की पावर और दूसरा 1.2 लिटर का petrol engine जो 89 BHP की पावर जिनरेट करता है वहीं गाड़ी की XO room price 6.09 लाग से सुरूओकर top of the line variant की कीमत 9.95 लाग रुप है आगे लिस्ट में 3 रेंग पर आ जाती है Tata Nexon Tata Nexon सब 4 मिटर compact SUV है Nexon अपने यूनिक बोडी डिजाइन और स्ट्रॉंग बोडी स्ट्रक्स्टर के लिए अपने सेगमेंट में बहुत पॉपिलर है कंपनी ने Nexon को इस साल फैसलिट दिया था जिसमें BS6 engine के साथ कोस्मेटिक चेंज़ज और क्रूज कंट्रोल इलेक्ट्रिक संद्रूप ये एसी वेंट्स जैसे कई न्यू फिचर्स एड किये गए थे बात करें सेफटी की तो Tata Nexon इंडिया की फर्स्ट कार थी जिसे ग्लोबल NCAP क्रेस टेस्ट में एडल्ट सेफटी में 5 आउट ओ 5 star की रेटिंग मिली थी जबकि चाइल्ड सेफटी में नेक्सोन को 3 star की रेटिंग मिली वही है NCP ने नेक्सोन को adult occupant में 17 में से 16.06 नमबर्स जबकि child occupant में 49 में से 25 नमबर्स दिये हैं टाडा नेक्सोन को petrol वर्जन में 1.2 लिटर टर्बो इंजन और 1.5 लिटर का टर्बो डीजल इंजन दिया गया है जिसमें petrol वर्जन मेक्सिमम 120 PS की पावर और डीजल वेनियेट 110 PS की पावर जिनरेट करता है गाड़ी की एक्सोरूम प्राइज 6.95 लेक्स से शुरू होकर 12.17 लाक रुपे तक जाती है इसके अलावा टाटा नेक्सेन का इलेक्ट्रिक वर्जन भी आता है जो सिंगल चार्ज पर 250 किलोमेटर तक की रेंज दे देता है आगे लिष्ट में सेकंड रेंग पर आजाती है टाटा अल्ट्रोज अल्ट्रोज को टाटा ने इस साल जनवरी में ही लौंच किया था प्रीमियम हैच्पेक सेग्मेंट की अल्ट्रोज अपने लौंच से ही पहले बहुत पॉप्लर हो चुकी थी क्योंकि लौंच से पहले ही कंपनी ने इसका क्रेश टेस्ट करवा लिया था टाटा अल्ट्रोज इंडिया में बेशी जाने वाली one and only premium hatchback कार है जिसे NCP test में 5 star की rating मिली हुई है जबकि child safety में इसे 3 star की rating मिली हुई है crash test में अल्ट्रोज को adult occupant में 17 में से 16.13 numbers जबकि child occupant में 49 में से 29th number मिले हुई है safety features में टाटा अल्ट्रोज में ABS, EBD, coordinating stability control, dual front airbags, river parking camera, voice alert warning, parking assist, height adjustable seat और seatbelt reminder जैसे features दिये गए है engine में अल्ट्रोज में कंपनी ने 1.2 लिल्टर थ्रिस्लेंडर रेवर्ट्रोण पैट्रोल, और 1.5 लिल्टर फ्रिस्लेंडर रेवर्ट्रोग डीजल इंजन का यूज़ किया है नेक्स्ट, इंडिया की इस बजट की सबसे सेफेस्ट कार है महिंदरा XUV3W, सब 4 मिटर कॉंपक्ट SUV XUV3W को महिंदरा ने 2019 में मार्केट में लोंच किया था, महिंदरा ने इसे साय कंपनी सैंग्यों की टिवोली पर डेवलेप किया है महिंदरा XUV3W, पिछले मैने माई की 1257 उनिट्स की सेल के साथ बेस्ट सेलिंग कॉंपक्ट SUV रही है इस 1257 उनिट्स की सेल के साथ, XUV3W ने इसे सेगमेंट की सभी पॉपुलर कंप्टिटर्स जैसे मारूती सुजुकी विडारा ब्रेजा और हिंड़ी वेन्यू को ओवर्टेक कर लिया है XUV3W को Global NCAP Crash Test में Adult Safety के लिए 5 स्टार जबकि Child Safety के लिए 4 स्टार की रेटिंग मिली हुई है NCAP ने XUV3W को Adult Occupant में 17 में से 16.42 नंबर्स दिये हैं जबकि Child Occupant में 49 में से 37.44 नंबर्स दिये हैं यानि ये SUV, adults और बच्चो दोनों के लिए completely safe है XUV3W में 1.2 लिटर टर्बो पेट्रोल्स और 110 बेस्पी की पावर और 1.5 लिटर डीजल उनीट्स और 115 एस्पी की पावर जनरेट करती है इसके अलावा इसमें आपको cruise control, electric sunroof, seven airbags, four wheel disc brake, front parking sensor जैसे best safety features भी दिये गए है गाड़ी की XORUM प्राइज 8.3 लेक रुपीज से स्टार्ट होकर top of the line variant की कीमत 12.69 लाक रुपए हैं तो ये हैं वो इंडिया की top 10 safest cars आप कमेंट करके जुरू बरता हैं कि निमेंसे आपकी favorite car कौन सी है और आप किस car को ज़्यादा prefer करेंगे ज़्यादा information के लिए आप हमें Instagram पर भी contact कर सकते हैं And I hope you liked this video If yes, hit the like button and subscribe our channel for latest automobile updates तड़ सनने हमें